को नमस्कार। मैं सुनिता कुमारी, सहायक आचार्य हिंदी, राजकीय महिला महाविद्यालय झुंझुनू। आज के वीडियो में हम निर्मल वर्मा का परिचय एवं उनके द्वारा लिखी गई कहानी परिंदे की मूल भावना के बारे में पढ़ेंगे। निर्मल वर्मा का जन्म शिमला में तीन मई उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था। उनको उन्नीस सौ पिचासी में साहित्य अकादमी पुरस्कार, उन्नीस सौ पचानवे में मूर्ति देवी पुरस्कार, उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान पुरस्कार और ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। निर्मल वर्मा ने अनेक उपन्यास, कहानी संग्रह, निबंध, संस्मरण, यात्रा वृत्तांत और नाटकों की रचना की है। उनके प्रमुख उपन्यास हैं अंतिम अरण्य, रात का रिपोर्टर, एक चिथड़ा सुख, लालटेन की छत, वे दिन। और उनके कहानी संग्रह हैं परिंदे, कोवे और काला पानी, सूखा तथा अन्य कहानियाँ, बीच बहस में, जलती झाड़ी, पिछली गर्मियों में। उन्होंने संस्मरण और यात्रा वृत्तांत भी लिखे। धुंध से उठती धुन, चीड़ों पर चांदनी। उन्होंने तीन एकांत नामक नाटक लिखा। भारत और यूरोप, प्रतिभूति के क्षेत्र, शताब्दी के ढलते वर्षों से, कला का जोखिम, शब्द और स्मृति, ढलान से उतरते हुए, ये उनके निबंध थे और 25 अक्टूबर 2005 में उनका निधन हो चुका है। आज हम परिंदे कहानी की मूल भावना के बारे में पढ़ेंगे। परिंदे कहानी के प्रमुख पात्र हैं Latika, Herbert, doctor Mukherjee, Girish Negi, Julie, Miss Wood, father Almond. और इसकी मूल भावना में बताया गया है कि इसमें प्रेमानुभूति, प्रेम जनित असफलता और अकेलेपन की अनुभूति है। निर्मल वर्मा की कहानियाँ आधुनिक संदर्भों में निरंतर अकेले होते जा रही व्यक्ति के अंतर्मन की अनुभूतियों से जुड़ी हुई हैं। इन कहानियों में मन स्थिति विशेष या क्षण का यथार्थ ही प्रमुख हो उठा है। इसे आंतरिक यथार्थ भी कहा जा सकता है। परिंद भी ऐसी प्रकार की कहानी है। यहाँ परिंदे कहानी में लति लतिका की मन स्थिति उसके अकेलेपन, उसकी पीड़ा अकेलेपन की पीड़ा है। वह हर बार छुट्टियों में कहीं जाना चाहती है, पर वह नहीं जाती। वह तो अपने ही एकांत में बंद परिंदे की तरह झटपटाती रहती है। कहानी की नायिका मिस लतिका है, जो गिरीश नेगी को प्यार करती है, किंतु उसका जो प्रेम है वो चरमोत्कर्ष पर पहुँचते पहुँचते ही बिखर जाता है। कारण है कि लतिका के प्रेम का आलंबन नेगी विधाता के क्रूर हाथों से हमेशा के लिए समाप्त हो जाता है, यानी कि नेगी की मृत्यु हो जाती है और मिस लतिका रह जाती है अकेली और निराश लतिका। अपने प्रेमी कैप्टन गिरीश नेगी की स्मृतियों में डूबी लतिका गर्मियों की छुट्टियों में पहाड़ से कहीं भी नहीं जा पाती। इस तरह गिरीश की मौत के कारण लतिका का प्रेम न केवल अधूरा रह जाता है, अपितु सांसारिक दृष्टि में असफल भी हो जाता है, यानी कि उसका प्रेम जो है वो असफल हो जाता है। प्रेम की अधूरी स्थिति और उससे जुड़ी असफलता लतिका को निराशा और अकेलेपन से जोड़ देती है। उसमें उसकी मृत्यु हो जाने के कारण उसका जो प्रेम है उसमें बिल्कुल असफलता हो जाती है, आ जाती है और उसमें निराशा और अकेलापन उसको घेर लेता है। यही कारण है कि अपने शेष जीवन में लतिका अपने प्रेमी और उसकी मधुर स्मृतियों में डूबी काल यापन करती रहती है, यानी कि वह अपने शेष जीवन को अपने स्वर्गीय पति की मधुर स्मृतियों में ही डुबोकर अपना टाइम बिताना चाहती है। लतिका का जीवन तो पूरी तरह अकेलापन का पर्याय बन गया है। उसका एक कथन इसका प्रमाण है कि उसका जीवन है वो अकेला कैसे है। डॉक्टर, वो बोलती है, डॉक्टर वह क्या चीज़ है जो हमें चलाए चलती है, हम रुकना भी चाहें तो वही हमें अपने रेले में घसीट ले जाती है। इस कथन से उसके अकेलेपन का बोध होता है। कहने का तात्पर्य यह है कि लतिका स्कूली परिवेश में अनेक लोगों के मध्य रहती हुई भी अकेलेपन में डूबी हुई है। उसकी बातें, उसका व्यवहार, सभी कुछ उसके अकेलेपन को व्यक्त करता है। कहानी में लतिका का अकेलापन परत दर परत खुलता चला गया। जो परतें जीवन में कभी प्रत्यक्ष नहीं खुल पाती, वे चिंतन के दौरान खुलती चली गई।
लतिका के जीवन में व्याप्त अतीत की धुंध उसके अकेलेपन को और गहरा बना देती है तथा उसके मन को सालती रहती है। लतिका कितनी और किस सीमा तक अकेली है, उसका अनुमान इन पंक्तियों में लगा सकते हैं। लतिका को लगा कि जैसे कहीं बहुत दूर दूर बर्फ़ की चोटियों से परिंदों के झुंड नीचे अनजान देशों की ओर उड़े जा रहे हैं। हर साल परिंदे सर्दी की छुट्टियों से पहले मैदान की ओर मुड़ते हैं। कुछ दिनों के लिए बीच के इस पहाड़ी स्टेशन पर बसेरा लेते हैं और प्रतीक्षा करते हैं। बर्फ़ के दिनों की जब नीचे अजनबी देशों में उड़ जाएँगे, लेकिन लतिका कभी नहीं जाएगी। कहीं नहीं, अपने ही एकांत में बंद परिंदों की तरह झटपटाएगी। वास्तव में लतिका की यह एक रास्ता उस वातावरण की ही ही तो है जहाँ न घटना है और न स्थिति। केवल एक मुखर चिंतन है जिसके सहारे अकेलापन अभिव्यक्ति पा सका। कहानी के अन्य पात्र हैं डॉक्टर मुखर्जी और हुबर्ट भी प्रेम जनित असफलता और निराशा को भोगते हुए चित्रित किए गए हैं। उनके मन में भी तनाव है, वे भी संत्रांश को झेलते हैं, किंतु उनके संत्रांश के आयाम और भी हैं। हेब्रूट लतिका की ओर आकर्षित है तथा इसी आकर्षण के परिणाम स्वरूप वह लतिका को एक प्रेम पत्र भी लिखता है। लतिका उस पत्र की कभी चर्चा नहीं करती। समय बीतता है और वह और जब हेब्रूट को लतिका की वेदना का पता चलता है तो वह स्वयं दुखी होता हुआ अकेलेपन के दंश को दुगुने तिगुने वेग से सहने लगता है। वह भले ही पियानो बजाकर अपना मन बहलाने का प्रयास करे, किंतु अकेलापन उसका पीछा नहीं छोड़ता है। लतिका की पीड़ा का एक राज मालूम होने पर तो उसका अकेलापन और बढ़ जाता है। वह अपने जीवन की अर्थहीनता को समझ लेता है। अधिक तबीयत खराब होने पर उसकी ये बड़बड़ाहट, in back lane the city there is the girl who loves me, उसके असफल जीवन में समाये जाने समाये अकेलेपन का ही प्रमाण है। यह प्रेम जनित असफलता डॉक्टर मुखर्जी भी भोगते हैं।
वे दाम्पत्य प्रेम की असफलता के शिकार हैं। वे अपनी पत्नी की मृत्यु के बाद अपने देश बर्मा से हज़ारों मील दूर पड़े हैं। यो वे असफल हैं, पर चिंतन की धरा पर सफलता का अनुभव करते हैं। उन्होंने मिस वुड से अपनी असफलता की कहानी कही। वे जिजीविषा लिए हुए हैं और लतिका को यो को ये कहते हैं कि किसी चीज़ को न जानना गलत है तो जानबूझ जानबूझकर न भूल पाना, हमेशा जोंक की तरह चिपटे रहना ये भी गलत है। इतने पर भी वे भीतर ही भीतर निराशा, हताशा, असफलता और इनसे उत्पन्न पीड़ा का दंश सहते रहते हैं। इस प्रकार निर्मल वर्मा ने परिंदे कहानी के माध्यम से प्रेम जनित असफलता व निराशा को प्रस्तुत किया है। निर्मल वर्मा ने परिंदे कहानी को प्रतीकात्मक बनाने का सुनियोजित प्रयास नहीं किया है, किंतु उसमें प्रतीकों का प्रयोग अवश्य हुआ है। सबसे पहले परिंदों को उड़ते हुए चित्रित किया गया है और ये स्थिति प्रतीकात्मक है। परिंदों का प्रतिवर्ष सदियों से पहले, सर्दियों से पहले उड़ना और अकेलेपन का बोध जगा देता है। लतिका की व्यथा को स्पष्ट करने में इस प्रतीक का विशेष हाथ है। इसके अतिरिक्त लतिका, डॉक्टर और हुब्रूट सभी मृत्युधर्मा पतंगे हैं, परिंदे हैं। पियानो का स्वर है और उसकी स्वर लहरी का उतार चढ़ाव व्यथा को कुरेदते हुए अकेलेपन को गहरा देता है। स्नोफॉल देखना और लैंप का तेल खत्म हो जाना आदि ऐसे ही प्रतीक हैं जो प्रेम भाव को व्यक्त करते हुए एक पीड़ा बोध जगा जाते हैं। कहानी का शीर्षक परिंदे भी प्रतीकात्मक है। इस शीर्षक में जो प्रतीकार्थ छिपा हुआ है वह ऐसा है जिसके सहारे संपूर्ण कहानी की मूल भावना को समझा जा सकता है। निराशा की सघन परतों को उजागर करने, प्रेम भाव की असफलता को स्पष्ट करने और कहानी के कथ्य व उद्देश्य के ग्रहण में भी ये शीर्षक पर्याप्त सहायक हुआ है। ये शीर्षक पर्याप्त सहायक हुआ है। यह शीर्षक पर्याप्त सहायक हुआ है।
कतिपय प्रसंग ऐसे भी हैं जो प्रतीकार्थ नहीं रखते, जैसे गिरीश नेगी का प्रसंग केवल प्रसंग हाँ, लाल बुरुश के फूल अवश्य प्रेम के प्रतीकार्थ रखते हैं। परिंदे भी मरणाधर्म मनुष्यों का प्रतीक है। कहानी के अंत में लैंप का बुझना मरणासन्न हर्बर्ट की स्थिति को संकेतित करता प्रतीत होता है। संपूर्ण कहानी जिस विषयानुकूल अकेलेपन और त्रासद प्रवेश का बोध कराती है, वह न केवल प्रभावी है, अपितु कलात्मक भी है। इस कलात्मकता में प्रतीक का योग प्रशंसनीय रहा है।